तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बदा दे मधिपरदेश के उज्जेन से जिले काइथा से आ रही जहां इटावा से अमदाबाद जा रही बस काइथा बैटल पम्प के पास पल्टी है दो यात्रियों की मौत बाकी यात्रियों को गंबी रवस्ता में उज्जेन रेफर किया है तो इटावा से अमदाबाद जा रही बरुवर्शताब्दी एक्सप्रेस काइथा पैटल पम्प के समीप सुत्रों से प्राप्त जानकारी अनुसार ट्राइबर को नीद का जोका आने से बस बेकाबू होकर पलट गई वहीं गटना की जानकारी लगता ही कायता पुलिस मौके पर पहुँची एवम घायलों को जिला अस्पताल उज्जेन रेफर कर दिया वहीं ये क्यात्री की मौके पर ही मौत हो गई वहीं मृतब को तराना सिबल ऑस्पीटल को पोस्ट माटम के लिए पहुचाया है वहीं ये क्यात्री को जैन घायलों वस्था मिले जाने के कारण मौत हो गई वहीं बाकी आत्रियों का शासकियर जिलाचिकर सालय उज्जेन में इलाज चल रहा है क्या है पुरा कारण तराना खाने मुझाय था इसका प्रियम वहीं जानकरी कि ट्रावर की जबकी आने के कारण है तो क्या है इसे ही रोग्यों एक पो ओड़ी है और बारिस वरिसकी वज़े से लिए बार्वर को नीन लगई हो या भी गाना दाओ लेकिन इसमाइब लापर वाई तो पूर में तराना के जलील शाह के परिवार की चेलोगों की मौत हो चकी ती ती घटना इससर प्रत वहां पर बश्चागर को भी वहां ने अगर रहने इस पूर को नियत दी तरहीगा तो इसे कि तुबारा इसी लगतना है तो परिवार के लोगों जैतुक्स मुझा उचुकि लिए प तो शुत्र दौर जानकर यह भी एक उज्जन में भी एक इलाच के तौरान एक की मौत हुई है मैं तोटल दो मौते का अक्ला मौत हुई है को हाँ जना हस्पिटर में रुक्ति हुई हो एक घटनास्तर में जिसकी लिए उसको पत्ताली हम उत्वालिये लेता है और जाय लो झाइ